नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। मध्य प्रदेश विधानसभा से नेहरू की तस्वीर हटाने पर विवाद, कांग्रेस ने की निंदा। मध्य प्रदेश विधानसभा से नेहरू की तस्वीर हटाने के बाद इस मुद्दे पर विवाद शुरू हो गया है। यहां नेहरू की तस्वीर हटाकर बाबा साहब अंबेडकर का चित्र लगाया गया। कांग्रेस ने कहा कि राष्ट्र निर्माता पंडित जवाहरलाल नेहरू की तस्वीर हटाने का हम विरोध करते हैं और कड़े शब्दों में इसकी निंदा करते हैं। अब बोरवेल खुला छोड़ा तो खैर नहीं, प्रशासन ने इन अधिकारियों पर भी रहेगी जिम्मेदारी। मध्य प्रदेश में पिछले दिनों बोरवेल में बच्चों के गिरने की घटनाओं में वृद्धि हुई, जिसे लेकर अब सरकार भी गंभीर है। सुप्रीम कोर्ट में सरकारों को इस पर तुरंत ठोस एक्शन लेने के निर्देश दिए हैं। इस क्रम में अब भोपाल जिला प्रशासन ने एक आदेश निकाला और उपयोग में न आने वाले बोरवेल को ढकने के सख्त आदेश दिए। एम्स की तरह अब हर संभाग में स्थापित होंगे Madhya Pradesh institute of medical science. मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने पहली ही बैठक में अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि संकल्प पत्र में जो वादे किए गए और जो पीएम मोदी की गारंटी है उसे 100 प्रतिशत पूरा करना है। इस क्रम में उन्होंने हर नागरिक को स्वास्थ्य सुरक्षा की गारंटी को लेकर निर्देश दिए। केंद्र ने जारी की कोविड के नए वेरिएंट की गाइडलाइन, सीएम यादव ने पूरे एमपी में की लागू। देश भर में एक बार फिर से कोरोना के मामले तेजी से बढ़ते नजर आ रहे हैं। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए और नए वेरिएंट जेएन पॉइंट वन के मामले सामने आने के बाद केंद्र सरकार के द्वारा नई एडवाइजरी जारी कर दी गई। संविदा कर्मी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं समेत इन कर्मचारियों को मिलेगा इस योजना का लाभ। मध्य प्रदेश के संविदा कर्मचारियों, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और आशा उषा कर्मियों के लिए अच्छी खबर है। अब प्रदेश के संविदा कर्मचारियों, आंगनबाड़ी, आशा उषा कार्यकर्ता, सहायिका, पंचायत सचिव, ग्राम रोजगार सहायक, कोटवार सहित अन्य कर्मचारियों के संवर्ग को भी आयुष्मान कार्ड का लाभ मिलेगा। तीन दिन बाद फिर सक्रिय होगा नया पश्चिमी विक्षोभ, फिर बदलेगा मध्य प्रदेश का मौसम। पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी और सर्द उत्तरी हवाओं के चलते फिलहाल 21 दिसंबर तक मध्य प्रदेश का मौसम इसी तरह बने रहने का अनुमान है, लेकिन 22 दिसंबर से पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से बादल छाने के साथ तापमान में परिवर्तन देखने को मिलेगा। शिवराज सिंह बोले, मैं राज्य के साथ साथ केंद्र में भी रहूंगा। एमपी विधानसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद शिवराज सिंह चौहान दिल्ली पहुंचे। वो भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के बुलावे पर गए। शिवराज सिंह चौहान ने पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात के बाद कहा, एक कार्यकर्ता के तौर पर पार्टी मेरे लिए जो भी भूमिका तय करेगी वो काम मैं करूंगा।
एमपी विधानसभा के विशेष सत्र का दूसरा दिन 21 विधायकों ने ली शपथ। मध्य प्रदेश के सोलहवीं विधानसभा के पहले सत्र के दूसरे दिन मंगलवार को 21 विधायकों ने शपथ ग्रहण की। सोमवार को 207 विधायकों ने शपथ ग्रहण की थी। प्रोटेम स्पीकर गोपाल भार्गव पहले ही शपथ ले चुके हैं। छिंदवाड़ा विधायक kamalnath विदेश में होने के चलते इस सत्र में शामिल नहीं हो रहे। एमपी कांग्रेस अध्यक्ष का पदभार ग्रहण करेंगे जीतू पटवारी। मध्य प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में जीतू पटवारी मंगलवार को कार्यभार संभालने जा रहे हैं। वे रोड शो के साथ भोपाल स्थित प्रदेश कांग्रेस कार्यालय पहुंचेंगे। इसके पहले उन्होंने उज्जैन में भगवान महाकाल के दर्शन किए। kamalnath ने पटवारी को नई पारी के लिए शुभकामनाएं दी। बीजेपी में बदलाव का दौर जारी, एमपी में प्रदेश प्रभारी हटाने की तैयारी। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव संपन्न होने के बाद मंत्रिमंडल विस्तार का इंतजार है। जल्द ही प्रदेश में मंत्री बना दिए जाएंगे। लेकिन इस बीच एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। एमपी बीजेपी प्रदेश प्रभारी मुरलीधर राव को बदलने की तैयारी में है। लोकसभा चुनाव को देखते हुए पार्टी कई नई नियुक्तियां करने जा रही है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।